नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी को हार्दिक स्वागत है। आ, दोस्तों सभी को गुड इवनिंग। आ जाइए सभी क्लास के अंदर, ओके। और आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं DataInterpretation की। और आज का जो DataInterpretation के क्वेश्चंस दिए हैं हमने 27 December 2021 के, ओके। तो बने रहिए वीडियो के साथ और सेकंड Shift का है ये क्वेश्चन सारे, ओके। बने रहिए वीडियो के साथ। वीडियो को सबसे पहले क्या करना है, लाइक करना है, अपने दोस्तों को शेयर कर देना है। एंड इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए ताकि सारे के सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलती रहे, ओके। तो चले दोस्तों, लाइव क्लास के अंदर जो भी बच्चे मतलब लाइव चैट के अंदर जो बच्चे जुड़े हैं सभी के सभी बच्चे ढेर सारे थम्सअप दे देंगे ताकि हम सबका, ओके, आपका और मेरा सभी का मतलब कि क्या है, उत्साह बना रहेगा, ओके। चलिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन है पेपर वन की। अगर आप UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हो या जी सेट की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए हमारी यूट्यूब चैनल का नाम है Aarti prajapati, ओके। और अगर कोई बच्चा साइकोलॉजी से है तो साइकोलॉजी की UGC NET की प्रिपरेशन कर रहा है, जी सेट की प्रिपरेशन कर रहा है या फिर पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है तो साइकोलॉजी वाले बच्चों के लिए हमारी एक अलग सी चैनल है जिसका नाम है Study of Psychology, तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर रहे सकते हो, ओके। तो चलिए दोस्तों, अब की बार नेट जेआरएफ पार, ओके। और जिन बच्चों का नेट हो चुका है, जेआरएफ रह चुका है, उनके लिए एक नई लाइन है, अब की बार जेआरएफ पार। और मेरी ओर से क्या लाइन है आप लोगों के लिए, आप लोगों को पता है क्या लाइन है, दम लगा के हैसा। चलिए सबसे पहले जब भी डीआई सॉल्व करते हैं तो मैं हर बार बोलती हूँ कि सबसे पहले क्या करना है, इंस्ट्रक्शन को पढ़ना है, उसके बाद टेबल को देखना है, उसके बाद क्वेश्चन की ओर चलना है, ओके। डायरेक्टली क्वेश्चन की ओर नहीं चलना है वरना घबरा जाओगे एग्जाम के टाइम पे, ओके। तो जिस वे में मैं आपको समझा रही हूँ उसी वे में आपको यहाँ पर सारे ट्रिक के साथ करना है, ओके। वैसे तो मैंने इस बार तो बहुत सारे डीआई करवाए, मतलब कि अब पाँच या छः डीआई आपके बाकी रह गए होंगे 2021 के, बाकी सारे के सारे करवा दिए, ओके। तो देखते हैं यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, तालिका को सावधानी पूर्वक पढ़िए और निम्न प्रश्न का उत्तर दीजिए। निम्नलिखित तालिका में पांच वस्तुएं मतलब कि आइटम्स दी हुई है और प्रत्येक तिमाही में उनके, तिमाही मतलब कि क्वार्टर की बात हो रही है, प्रत्येक क्वार्टर में आ, ओके क्वार्टर ही है, प्रत्येक क्वार्टर में उनके क्रय क्रय और विक्रय, ओके, की संख्या दी गई है। तो ती बी जो है वो तिमाही में आरंभ में क्रय की की गई वस्तुओं बता रहा है। ओके, बी जो है ना यहाँ पर वो क्या बता रहा है कि जो चीजें हैं वो क्रय की गई है। क्रय का मतलब क्या होगा, ब्राउट किया हुआ है। ओके, और एस का मतलब यहाँ पर दिया है क्या, एस का मतलब है हमने सॉल्व किया हुआ है। ओके, तो ये बात यहाँ पर बताई गई है, तो इन चीज़ों को आपको समझना है। ओके, अब देखो यहाँ पर टेबल को समझते हैं। टेबल में quarter one, quarter two, quarter three and quarter four दिया है। क्वार्टर वन है उसका ब्राउट और सॉल्ड, क्वार्टर टू है उसका ब्राउट सॉल्ड, क्वार्टर थ्री है उसका ब्राउट और सॉल्ड। ओके, इसी तरीके से क्वार्टर फोर है उसका बी एस दिया हुआ है। क्लियर, यहाँ तक समझ आए? ये सारे आइटम है A B C D. Okay, और यहाँ पर ये जो भी आंकड़े हैं आपको इनके रिलेटेड है। ओके, चलो क्रय और विक्रय के आंकड़े। क्लियर, टेबल समझ आ गया। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। ओके, मेरे से पहले आपका आंसर आना चाहिए भाई। ओके, बिकॉज मैं तो समझाने जाती हूँ तो आंसर मतलब कि लाते लाते तब तक तो आपका भी आंसर आ जाएगा, है ना। चलिए तो ट्राई करिए सब लोग, क्वेश्चन नंबर वन को देखते हैं। चलिए, अरे कहाँ गया पॉइंटर मेरा, वेट। ओके, क्वेश्चन नंबर वन को देखो, तिमाही वन में मतलब क्वार्टर वन की बात हो रही है। ओके, क्वार्टर वन में क्रय की गई और विक्रय की गई वस्तुओं के अंतर के औसत का पता लगाइए। अब देखो क्वार्टर वन कहाँ पर है, ये वाला क्वार्टर वन है। ओके, अब उसके अंदर क्रय की गई और विक्रय की गई जो भी वस्तुएं आइटम्स हैं उसके अंतर के औसत का पता लगाना है। मतलब कि पहले क्या करोगे, पहले इनका टोटल करोगे। ओके, दोनों का टोटल करना है, उनमें से डिफरेंस को निकालना है, उसके बाद एवरेज को देखना है। समझ आ गई चीजें? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्वार्टर वन की आप बी को देखते हैं। ओके, बी मतलब क्रय की बात हो रही है। ओके, तो क्रय में कितने हैं, 300 प्लस 270, ये वाली लाइन देखो, ये कॉलम को देखना है। ओके, आपको क्या करना है, कॉलम को देखना है। ओके, चलिए 300, 270, 280, 320 और 325। क्लियर, इज इक्वल टू देखो पाँच यहाँ पर आ गया, फिर देखो जीरो सेवन सेवन एट कितने होंगे, पंद्रह, पंद्रह दो सत्तर, सत्तर दो उन्नीस, यहाँ पर आ गए वन, तीन एक चार, चार दो छः, छः दो आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन कितने होंगे, ग्यारह तीन हो जाएंगे चौदह, मतलब कितना आया आपका चौदह सौ पंचानवे, यही आता है ना। ओके, चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पर इनका तो हमें वैल्यू मिल गया, अभी यहाँ रुकना है। ओके, क्वार्टर टू, क्वार्टर वन में किसकी बात करनी, एस को देखना है। ओके, ये वाली कॉलम को देखना है, ये वाली, क्लियर, ये वाली। तो पहले मैं इसको हटा लेती हूँ। चलो क्या है, 170 है, 180 है। ओके, उसके बाद देखते हैं। ओके, 180 है, 210 है, उसके बाद है 250 है और 275 है। ओके, टोटल कर दो यहाँ पर 0 0, यहाँ पर 5 आया है तो 5 यहाँ पर आ गए। ओके, सात आठ कितने होंगे, पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस। ओके, यहाँ पर आ गए आपका 8। ओके, यहाँ पर आ गए 28 का 8 और यहाँ पर 2, 2 1 3, 3 1 4, 4 2 6, 6 2 8, 8 2 10, 1085 आ गए। क्लियर, ये मिल गया। अब देखो ये तो हमने टोटल लगाया उनका, अभी अभी क्या करना है, अंतर निकालना है, डिफरेंस निकालना है। तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या ऑलवेज माइनस होती है, है ना, डिफरेंस निकालते हैं तो। तो यहाँ पर देखो 5 में से 5 गया तो 0 रहा, 9 में से 8 गया तो 1 रहा, 4 में से 0 गया तो 4 रहा। ओके, और 1 में से 1 गया तो 0, 0 लिखने की जरूरत नहीं होती है आगे। ओके, चलो कितना मिला, 410। ये क्या मिला हमें, डिफरेंस मिला। क्या मिला, डिफरेंस मिला। ओके, लेकिन हमें आगे अभी क्या करना है, एवरेज भी तो पता करना है। तो 410 डिवाइडेड बाई कितने करोगे बताओ, एवरेज निकालना है, कैसे निकालोगे? तो टोटल आइटम्स कितनी, 1 2 3 4 5 है, 5 से डिवाइड कर लो, आठ पंचे चालीस, यहाँ पर इकतालीस में से 40 जाएगी तो 1 रहेगा और ये 0 लगेगा पास में तो 10 हो गया। ओके, तो कितने होंगे, पाँच दूनी दस, कितने आए आपके, 82 is the correct answer. Okay, जिन बच्चों ने सेकंड आंसर किया उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ओके, उन लोगों को बहुत बहुत बधाई हो। तो second is the correct answer. चलो अब क्वेश्चन नंबर 2 लगाओ। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है किस तिमाही में विक्रय की गई वस्तुओं की संख्या सर्वाधिक है। क्वार्टर की बात हो रही, कौन से क्वार्टर में विक्रय की गई, विक्रय मतलब कि सोल्ड की बात हो रही, ये वाले की बात हो रही। ओके, और सारे के सारे तिमाही की बात हो रही। ओके, तो क्वार्टर सारे के सारे देखने होंगे आपको, और उनमें भी क्या देखना है, सोल्ड को देखना है। ओके, तो उनमें से क्या, कौन सी, आ, कौन से क्वार्टर में सर्व, सर्वाधिक मतलब कि विक्रय की गई वस्तुओं की संख्या है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर टोटल लगाना पड़ेगा इन सब का, क्या करना पड़ेगा, टोटल लगा के सिर्फ देखना है। ओके, तो यहीं पर टोटल कर लेते हैं टेबल के अंदर ही, या फिर साइड में करते हैं, यहाँ पर टेबल में ही अच्छे से हो जाएगा। ओके, तो देखो यहाँ पर 5 आ गए हैं, 7 8 कितने होंगे, 15, 15 1 16, 16 5 21, 21 7 हो गए आपके 28, और यहाँ पर आ गए 2, 2 1 3, 3 1 4, 4 2 6, 6 2 8, 8 2 10। ओके, 1085 क्वार्टर 1 का आया आपका 1085। क्लियर। चलो अब क्वार्टर 2 का देखते हैं। क्वार्टर टी टू का क्या है, पाँच पाँच दो, पाँच पाँच दस, यहाँ पर 0 1 आ गया, तीन एक चार एक पाँच, पाँच नौ चौदह एक पंद्रह। ओके, यहाँ पर आ गया 1, तीन एक चार, चार दो छः, छः तीन नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह सौ पचास।
चौदह सौ पचास। क्वार्टर थ्री की बात करते हैं, ओके, यहाँ पर देखो सभी में जीरो है लास्ट में तो जीरो लगा लिया, तीन दो पाँच, पाँच आठ तेरह, तेरह सात बीस, और यहाँ पर आ गए दो, दो तीन पाँच, पाँच तीन आठ, आठ दो दस, दस दो बारह, बारह सौ आ गए यहाँ पर। ओके, क्वार्टर फोर क्या करते हैं, लास्ट में जीरो है सभी में जीरो लगा लो, सात चार ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह नौ कितने होंगे, पंद्रह नौ चौबीस होंगे। यहाँ पर आ गए दो, दो तीन पाँच, पाँच तीन आठ, आठ दो दस, दस तीन तेरह, तेरह सौ चालीस। क्वार्टर फोर में कितना आया, तेरह सौ चालीस। अब देखो किसकी बात हो रही, सर्वाधिक की बात हो रही, किसमें सर्वाधिक है, तो आप बोलोगे क्वार्टर टू में सर्वाधिक है, है ना। तो यहाँ पर कौन सा आंसर रहेगा, second is the correct answer. Clear? तो देखिए second is the correct answer. चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जिन बच्चों ने दो नंबर का आंसर दिया है उनको बहुत बहुत बधाई। ओके चलिए question number three, question number three लगाओ। क्वार्टर वन से क्वार्टर टू में वस्तुओं के विक्रय में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई। अब देखो क्वार्टर वन है और क्वार्टर टू की बात हो रही, और उसमें भी किसकी बात हो रही, विक्रय की, मतलब कि सोल्ड की बात हो रही, उनमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर टोटल लगाना पड़ेगा। ये टोटल हमने किया कि नहीं किया, है ना, किया है तो फिर दोबारा से करना है या नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि एग्जाम में टाइम को मतलब आपको बचाना है, तो फिर ये काम आपको अभी से प्रैक्टिस करनी होगी, है ना। तो हमने आगे यहाँ पर टोटल किया हुआ है, ओके, ये रहा आपका टोटल। ओके, तो क्वार्टर वन और टू की बात हो रही थी, एक हज़ार पचासी, चौदह सौ पचास। ओके, याद रखना एक हज़ार पचासी, ओके, यहाँ पर एक हज़ार पचासी और यहाँ पर चौदह सौ पचास। ओके, क्वार्टर टू में कितना था, चौदह सौ पचास। बस कुछ नहीं करना है। अब प्रतिशत और वो भी वृद्धि में पूछा गया है, है ना, तो वृद्धि में पूछा जाएगा तो क्या करोगे, पहले डिफरेंस निकालना होगा। डिफरेंस निकालोगे, बड़ी में से छोटी संख्या को क्या करोगे, माइनस करोगे। वृद्धि की बात आ रही है तो नीचे क्या आएगा, वृद्धि की बात हो रही है तो बताओ, इतनी सारी डीआई की है, अब तो आने चाहिए। वृद्धि की बात की है तो नीचे ऑलवेज छोटी संख्या आएगी, तो छोटी संख्या दोनों में से कौन है, एक हजार पचास। ये इंटू हंड्रेड करेंगे, क्यों करेंगे इंटू हंड्रेड, बिकॉज हमें क्या करना है, प्रतिशत में लाना है। क्लियर? चलो जी, अब इसका डिफरेंस निकालो तो देखो दस में से पाँच जाएगा तो पाँच रहेगा, यहाँ पर चार आ, चार में से आठ नहीं जाएगा तो चौदह में से आठ जाएगा तो कितना रहेगा, छः रहेगा। ओके, और यहाँ पर आ गया तीन, तीन में से जीरो जाएगा तो तीन, और यहाँ पर वन में से वन जाएगा तो जीरो, जीरो लिखने की आगे ज़रूरत नहीं होती। ओके, पीछे होता तो लिखना पड़ता। चलो।
अब देखो डिवाइडेड बाई एक हज़ार पचासी इंटू हंड्रेड। अब देखो यहाँ पर ना कुछ बच्चे काटने बैठते हैं। अब देखो काटने की बात तो अच्छी है, लेकिन काटने जाओगे ना तो कभी-कभी कैलकुलेशन में गलतियाँ भी हो सकती है। तो उससे बेटर मैं तो यही कहूँगी इसका यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके भाग ही कर दो, तीन छः पाँच लिखा और ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर जीरो जीरो दो लग जाएंगे। ओके, डिवाइडेड बाय किससे डिवाइड करना है तो एक हज़ार पचासी से, बस इजीली है। अब देखो एक हज़ार का पहाड़ा पढ़ोगे ना तो एक हज़ार को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितने आएंगे, तो तीन हज़ार समथिंग आएंगे। और पचासी को अभी भूल जाओ, अभी एक हज़ार को याद रखो। अगर एक हज़ार को चार से आप मल्टीप्लाई करते हो तो कितना आता है, चार हज़ार आता है। लेकिन हमारे पास तो वैल्यू यहाँ पर देखो चार अंक की देखनी है, because यहाँ पर चार अंक से डिवाइड हो रहा है ना, तो यहाँ पर छत्तीस सौ आ रहा है, तो छत्तीस सौ आ रहा है तो मतलब कि सिंपल सा मत मीनिंग निकलता है कि तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, अब देखो पाँच तीन कितना होगा, पंद्रह होगा, यहाँ पर वन आ गए, आठ तीन चौबीस एक पच्चीस। ओके, यहाँ पर दो आ गए। अब देखो जीरो को तीन से मतलब आप क्या करोगे, जीरो से तीन सौ तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। ओके, और ये वाला दो जो है उसको ऐसे ही रख लेना है। ओके, तीन एकम तीन, क्लियर। अब देखो दस में से पाँच जाएंगे तो पाँच रहेंगे। ओके, और यहाँ पर चार आ गया, चार में से पाँच नहीं जाएगा, चौदह में से पाँच जाएगा तो नौ रहेगा, और पाँच में से दो जाएगा तो कितना रहेगा, तीन रहेगा। क्लियर। अब देखो ऊपर से भी एक जीरो को उतारना है, उतार लिया। अभी भी यही कंडीशन है, एक हज़ार पचासी है। ओके, चार से मल्टीप्लाई करोगे तो चार हज़ार के ऊपर चला जाएगा। तो अब हमें अभी भी क्या करना है, तीन से ही यहाँ पर मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो यहाँ पर बत्तीस सौ पचास पंच पचपन आया था ना, ये वाला देखो, ये वाला है ना, एक हज़ार पचासी से हमने तीन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया था, बत्तीस सौ पचपन। तो बस यही यहाँ पर रखना है। ओके, दस में से पाँच जाएगा तो पाँच, यहाँ पर चार आ गया, चौदह में से पाँच जाएगा तो नौ, और यहाँ पर आठ आएगा, आठ में से दो जाएगा छः, तीन में से तीन जाएगा तो जीरो। ओके, अभी यहाँ पर रुकना है तो रुक सकते हो, because time हमें बचाना है। तो यहाँ पर देखो आपका आंसर क्या है, तैंतीस है। क्या आपके ऑप्शन में कोई भी ऑप्शन तैंतीस का है तो आप बोलोगे yes ma'am, third is the correct answer. Okay, आगे जिनको जाना है तो देखो यहाँ पर पॉइंट लगा लो, जीरो को यहाँ पर रखकर नीचे उतारोगे तो अब देखो एक हज़ार को छः से मल्टीप्लाई करोगे तो छः हज़ार आएगा। अगर एक हज़ार को सात से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर सात हज़ार आएगा, और ऊपर से ये पचासी साइड में साथ में है तो पचासी भी बढ़ जाएंगे, है ना। तो मतलब यहाँ पर छः से मल्टीप्लाई करोगे तब आपका काम चलेगा। तो मतलब यहाँ से सीधा सा ही आपका आंसर आ जा रहा है। ओके, तो आगे कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी को अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए देखना है तो आप आगे कैलकुलेशन कर सकते हो। ओके, चलिए, तो यहाँ पर third is the correct answer.
ओके, अब आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। ओके, ये तो आपके इजी इजी क्वेश्चन थे, अब आए हैं बड़े मजेदार क्वेश्चन। ओके, किस वस्तु के विक्रय का औसत, यहाँ पर विक्रय है, ओके, विक्रय, विक्रय का औसत सभी तिमाहियों में न्यूनतम रहा। ओके, चलो अब क्या करना है आपको, यहाँ पर किस आइटम की बात, आइटम्स ये सारी आइटम्स है, ओके, वस्तु ये है ये सारी, ओके, आइटम्स के विक्रय का मतलब सभी आइटम्स है, उन कौन सी आइटम्स ऐसी है जिनके विक्रय का औसत, अब देखो सारे की सारी जो है ना, मतलब यहाँ पर ये आइटम्स है ना, इन सभी आइटम्स का क्या करना होगा आपको, पहले तो सम करना है, सम करने के बाद उनका एवरेज निकालना है। ओके, और फिर जाके बताना है कि किसका एवरेज न्यूनतम रहा। क्लियर? तो चलिए सभी का पहले कर लेते हैं हम, यहाँ पर मैं आपको अच्छे से दिखा लेती हूँ। ओके, इन सबको पहले हटा लेती हूँ। चलो ओके, यहाँ पर मैं यहाँ पर लाइन बना देती हूँ ताकि हमें आसानी हो जाए। ओके, आंसर करने में। चलो टेबल में ही हम साइड में कैलकुलेशन करेंगे, रो की जो कैलकुलेशन है ना वो यहीं पर कर देंगे। ओके, ताकि हमारी यहाँ पर जगह जो है वो बच जाए। ओके, चलो यहाँ पर जीरो है, पाँच है, ओके, तो यहाँ पर लास्ट में पाँच आएगा। अब देखो सात तीन दस, दस सात कितने होंगे, सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, अट्ठारह सात कितने होंगे, अट्ठारह दो बीस और पाँच पच्चीस। ओके, पच्चीस के यहाँ पर पाँच आ गए, यहाँ पर दो, दो एक तीन, तीन चार सात, सात तीन दस, दस तीन तेरह, तेरह, सॉरी ओके अगेन, ओके मैंने यहाँ वाला यहाँ वाला भी कर दिया, दो एक तीन, तीन तीन छः, छः तीन नौ, नौ तीन कितने होंगे, नौ तीन बारह। ओके, बारह सौ पचपन आए। अब देखो ये का तो यहाँ पर ऑप्शन में वैसे भी है नहीं, ओके, तो उसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको करना है तो आप कर सकते हो। ओके, चलिए यहाँ पर देखो जीरो जीरो सभी में लास्ट में तो जीरो आ गया, आठ आठ सोलह, सोलह पाँच कितने होंगे, इक्कीस, इक्कीस तीन हो जाएंगे चौबीस, वेट वेट आठ, और फिर यहाँ पर डायरेक्टली जाना है। ओके, आठ के बाद यहाँ पर तीन ग्यारह, ग्यारह चार हो जाएंगे पंद्रह, पंद्रह का पाँच यहाँ पर वन, एक दो, दो दो चार, चार तीन सात, सात तीन दस, एक हजार पचास। क्लियर? ओके, अब आगे चलो सी का देखते हैं। सी में क्या है, जीरो जीरो और सभी में जीरो है। ओके, तो जीरो रख देते हैं। अब देखो वन टू, ओके यहाँ पर टू आएगा। ओके, टू थ्री पाँच, पाँच, सॉरी ये वाला नहीं, ओके ये वाला हटा लेते हैं, दो दो तीन पाँच, पाँच दो सात, सात दो नौ, नौ सौ बीस आ गया। ओके क्लियर। चलो अब यहाँ पर डी की बात करते हैं। डी में सभी में जीरो है, जीरो लगा लो। पाँच पाँच नौ चौदह, चौदह आठ कितने होंगे, बाईस, बाईस चार छब्बीस, यहाँ पर आ गए दो, दो दो चार, चार दो छः, छः एक सात, सात दो कितने होंगे, नौ। ओके, उसके बाद देखो अब ई की बारी आती है पाँच दस, ओके ज़ीरो, यहाँ पर वन, सात एक आठ, आठ एक नौ, नौ सात कितने होंगे सोलह, सोलह नौ कितने होंगे सोलह नौ पच्चीस, ओके यहाँ पर आ गए दो, दो चार, चार तीन सात, सात एक आठ, आठ एक नौ, नौ सौ पचास। क्लियर। अब देखो एवरेज निकालना है तो एवरेज में क्या करोगे, यहाँ पर टोटल कितने हैं एक दो तीन और चार क्वार्टर है, है ना, तो चार से डिवाइड करना होगा। ओके अभी ए वाले को हम रख लेते हैं साइड में, because यहाँ पर आपके ऑप्शन में ए नहीं है तो हम उतना टाइम खराब नहीं करेंगे। ओके अब देखो बी की बात करती हूँ तो एक हज़ार पचास डिवाइडेड बाई चार है तो चार दूनी आठ, दस में से आठ जाएंगे तो दो और ये पाँच पच्चीस रहे। ओके पच्चीस रहे तो छः चौक कितने होंगे चौबीस होंगे और वन और जीरो टेन आ गए आपके, तो कितने होंगे चार दूनी आठ रहेंगे और फिर आपके पास दो रहेंगे और यहाँ पर पॉइंट लगा के पाँच चौक बीस, तो यहाँ पर आंसर आएगा दो सौ बासठ पॉइंट फाइव। ओके उसके बाद सी का करते हैं नौ सौ बीस बटे चार, तो चार दूनी आठ, ओके एक दो रहा तो चार तीन बारह, दो सौ तीस यहाँ पर आ गए, कितना आया दो सौ तीस। डी की बात करते हैं नौ सौ साठ बटे चार, ओके चार दूनी आठ और एक सोलह, चार चार सोलह और ये जीरो, तो दो सौ चालीस यहाँ पर आए। ओके उसके बाद देखो ई की बात करते हैं, ई में क्या है नौ सौ पचास डिवाइडेड बाई चार, चार दूनी आठ और एक पाँच रहे तो कितने होंगे चार तीन बारह, बारह और यानी तीस, तीन जीरो, तो सात चौक अट्ठाईस, ओके दो बचे पॉइंट आएंगे और पाँच, पाँच चौक बीस, ओके तो दो सौ सैंतीस पॉइंट कितने आए आपके पाँच आए। ओके क्लियर। तो अब आपको यहाँ पर क्या पता चल रहा है बताओ, यहाँ पर ये पता चल रहा है कि कौन सा न्यूनतम आपको पूछा है, ओके मिनिमम पूछा है, तो आपका आंसर क्या बनेगा C is the correct answer because यहाँ पर दो सौ तीस है। ओके तो second is the correct answer. Okay second is the correct answer. जिन बच्चों ने सेकंड आंसर किया है उनको बहुत बहुत बधाई। चलो लास्ट क्वेश्चन है आज का, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ओके because इसमें भी तो मेहनत पड़ती है मेरी, है ना, इतना मतलब ये जो कोष्टक बनाने में, लिखने में, सारे में, मतलब अब क्या ही बोलूँ आप लोगों को। चलो ओके क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है किस तिमाही में क्रय और विक्रय का अनुपात न्यूनतम रहा। देखो अभी तक आपके चार क्वेश्चन बहुत ही इजी थे, है ना, और बहुत कम कैलकुलेशन वाले थे, तो समझ लो ये थोड़ी सी कैलकुलेशन ज़्यादा होगी। ओके किस तिमाही की बात हो रही है, मतलब क्वार्टर की बात हो रही है, कौन से क्वार्टर में क्रय और विक्रय का अनुपात न्यूनतम रहा है। ओके तो इनका पहले आपको क्या करना पड़ेगा, रेशियो निकालना पड़ेगा, किन किन का, क्रय और विक्रय का हर एक में। ओके हर एक का करना है, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कैलकुलेशन करनी होगी क्रय और विक्रय की टोटल। ओके मतलब कि सारे के सारे जितने भी आंकड़े दिए हैं उनकी आपको टोटल पहले करना पड़ेगा। तो क्या हमने कैलकुलेशन की हुई है, आगे जितनी की है उतनी रख लो, बाकी की हम बाद में करेंगे। ओके, जितनी बचती है तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, डायरेक्टली लिख देती हूँ बिकॉज मैंने की हुई है। ओके, मैं आगे जाके आपको बताऊंगी, फिर दोबारा से बैकअप आऊँगी तो फिर मतलब कि दिक्कत हो जाएगी, है ना। चलिए, तो यहाँ पर देखो पहले में कितना आया था, चौदह सौ पंचानवे आया था, ये वाला हमने किया हुआ है। ओके, आगे और आप लोग अगर नोट बना रहे, नोट में लिख रहे तो आपके पास ये डाटा लिखा हुआ होगा। ओके, उसके बाद हमने यहाँ पर भी कैलकुलेशन की थी, एक हज़ार पचासी की थी, है ना। उसके बाद सारे के सारे सोल्ड की की हुई थी, है ना, सारे के सारे विक्रय की की हुई है। तो विक्रय में देखो ये वाले विक्रय है, ओके, की हुई है कि नहीं, अगर नहीं की है तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पर आ, बता देते हैं आपको। ओके, चलो ज़ीरो ज़ीरो सभी में ज़ीरो आ गया। और यहाँ पर देखो आठ पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह सात कितने होंगे चौबीस, यहाँ पर आ गए दो, दो चार छः, दो आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, तीन सत्रह। ओके, सत्रह सौ चालीस। यहाँ पर पाँच पाँच दस की शून्य, यहाँ पर वन आ गए, तीन एक चार एक पाँच, पाँच एक छः, छः नौ हो जाएंगे आपके पंद्रह। ओके, यहाँ पर आ गए वन, तीन एक चार दो, चार दो छः, तीन नौ नौ दो, ग्यारह तीन चौदह, चौदह सौ पचास। क्लियर। चलो उसके बाद देखते हैं सारे में ज़ीरो है लास्ट में, तो ज़ीरो लगा लो। अब देखो सात पाँच बारह, बारह पाँच हो जाएंगे सत्रह, सत्रह आठ कितने होंगे पच्चीस, पच्चीस दो सत्ताईस, यहाँ पर आ गए दो। ओके, दो तीन पाँच, पाँच पाँच दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह सौ सत्तर आ गए। चलो आगे देखते हैं ज़ीरो, फिर दो तीन पाँच, पाँच आठ तेरह, तेरह सात कितने होंगे बीस, यहाँ पर आ गए दो, दो तीन पाँच, पाँच पाँच दस, दो बारह, बारह सौ आ गया। चलो आगे देखते हैं, पाँच आ गया। ओके, आठ एक नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह आठ कितने होंगे बाईस, बाईस छः हो जाएंगे आपके, बाईस छः कितने होंगे अट्ठाईस। ओके, यहाँ पर आठ, यहाँ पर दो आ गए, चार दो छः, छः तीन नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो कितने होंगे पंद्रह, पंद्रह सौ पचासी आ गया। ओके, उसके बाद देखो यहाँ पर लास्ट में ज़ीरो है, उसके बाद सात चार ग्यारह, ग्यारह चार आपके हो जाएंगे पंद्रह, पंद्रह नौ हो जाएंगे चौबीस, और यहाँ पर आ गए दो, दो तीन पाँच पाँच दस, दस तीन तेरह, तेरह सौ चालीस। ओके, ये कैलकुलेशन आपकी आ गई। अब देखो इनका अनुपात निकालना है किन किन का, हर एक क्वार्टर में। क्वार्टर वन है तो उसके अंदर क्रय कितना है हमारे पास, बी, बी रेशियो क्या करना है आपको, बी रेशियो सी करना, एस करना है, B ratio S. Okay, quarter two है उसमें भी बी रेशियो एस करना है, क्वार्टर थ्री है उसमें भी बी रेशियो एस करना है, और क्वार्टर फोर है उसमें भी बी रेशियो एस करना है। ओके, अब देखो यहाँ पर quarter one, quarter two, quarter three, quarter four. Okay, quarter one में कितना है बी और एस, तो चौदह सौ पंचानवे, चौदह सौ पंचानवे रेशियो कितना है एक हज़ार पचासी।
एक हज़ार पचासी। क्लियर? फिर यहाँ पर देखो क्वार्टर टू में कितना है, सत्रह सौ चालीस रेशियो चौदह सौ पचास। क्वार्टर थ्री में कितना है, पंद्रह सौ सत्तर रेशियो बारह सौ। और क्वार्टर फोर में कितना है, पंद्रह सौ पचासी रेशियो तेरह सौ चालीस। क्लियर? अब देखो इनको पहले क्या करोगे, कट करना है तो कट भी कर सकते हो और डायरेक्ट करना है तो डायरेक्ट भी भाग कर सकते हो। मैंने ऑलवेज बताया कि हम ए रेशियो बी लिखते हैं, इसका मतलब साफ सा होता है कि ए डिवाइडेड बाय बी, है ना। तो अगर मैंने लिख दिया चौदह सौ पंचानवे रेशियो एक हज़ार पचासी, तो इसका मतलब क्या होगा, चौदह सौ पंचानवे रेशियो मतलब सॉरी डिवाइडेड बाय कितने होंगे आपके, एक हज़ार पचासी। बस यही से कर लो। अब एक हज़ार पचासी है, यहाँ पर चौदह सौ तो एक से ही भाग होगा, है ना। तो यहाँ पर लिख दे एक हज़ार पचासी, कुछ भी काटने की ज़रूरत नहीं दोनों तरफ से। ओके, डायरेक्टली यहाँ पर आप इजीली कर सको इसलिए कह रहे हो। ओके, पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, नौ में से आठ जाएगा तो वन और ये चार, ओके चार सौ दस आए। अब आगे भाग चल रहा है नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, जीरो को उतार लो, यहाँ पर उतार ली। अब एक हज़ार चौरासी है, है ना, तो मैं चार से मल्टीप्लाई करती हूँ तो कितने आएंगे, चार हज़ार आएंगे। लेकिन यहाँ पर तो हंड्रेड है, अगर पचासी को चार से मैं मान के चलो कि भाग मतलब गुना करती हूँ तो चार सौ के समथिंग आपके आंसर आएंगे, है ना, तीन सौ के समथिंग तो आएंगे ही। तो यहाँ पर तो इकतालीस सौ है, तो मतलब यहाँ पर आपका सीधा सा क्या बनेगा, तीन से मल्टीप्लाई होगा। ओके, तो पाँच तीन पंद्रह, यहाँ पर वन, आठ तीन चौबीस, एक क्या हो जाएंगे पच्चीस, यहाँ पर दो है, जीरो इंटू थ्री करोगे तो जीरो आएंगे, और यहाँ पर ऊपर जो है उसको यहाँ पर दो रख देंगे और तीन एकम तीन। ओके क्लियर। अब दस में से पाँच जाएगा तो पाँच, और यहाँ पर नौ में से पाँच जाएगा तो चार, यहाँ पर आ गए जीरो, दस में से दो जाएगा तो आठ रहेगा, और तीन में से तीन जाएगा तो जीरो। अब देखो अभी आगे हम क्या करना है, पॉइंट के बाद दो अंकों तक हम आंसर ले जाएंगे तो अच्छा रहेगा। क्यों? क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि आगे हम कैलकुलेशन करते हैं तो उसमें भी डबल आंकड़े मतलब आ जाते हैं, मतलब उस सेम तरीके से आ जाते हैं, है ना। तो पॉइंट के बाद दो अंकों तक तो हमें क्या करना है, भाग करना ही है। ओके, तो यहाँ पर अब जीरो को रखकर नीचे उतार लो। अब एक हज़ार पचासी है तो मतलब सीधा सा है कि अगर आप उसे आठ से मल्टीप्लाई करोगे तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? Because यहाँ पर चार सौ पचास है, है ना। तो अगर मैं इसको हंड्रेड मान के चलती हूँ पचासी को, तो भी आठ सौ मतलब सात सौ या छः सौ के आसपास होगा। तो हमारे यहाँ पर आठ हज़ार छः सौ या छः सौ के आसपास होता है, तो ये तो आपके पास आठ हज़ार चार सौ पचास है, है ना। तो इसी वजह से यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम सात से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो देखो पाँच सीते पैंतीस हो गए, यहाँ पर तीन आ गए, आठ सीते कितने होंगे, आठ सीते छप्पन, छप्पन तीन उनसाठ। ओके, यहाँ पर आ गए पाँच और ये पाँच यहाँ पर। ओके, और ये देखो सात एकम सात। क्लियर, यहाँ तक करना है बस, आपका वैल्यू यहाँ पर आ गए, आगे की झंझट में नहीं पड़ना है। ओके, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या बन रहा है, one point seven thirty seven. Okay, अब इसको हटा लेते हैं, अब दूसरे क्वार्टर क्या करते हैं। ओके, ये क्वार्टर वन का हमें मिल गया, क्लियर। चलो देखो एक क्वेश्चन के अंदर तो कैलकुलेशन आपकी रहेगी। ओके, बाकी के क्वेश्चन तो आपने देखा ना बहुत ही इजी थे। चलो अब क्वार्टर थ्री की बात, टू की बात करते हैं। यहाँ पर देखो सत्रह सौ चालीस बटे कितना है, बटे चौदह सौ पचास। ओके, चौदह सौ पचास एक से ही मल्टीप्लाई होगा, है ना। चौदह सौ पचास यहाँ पर रख दो जीरो। अब देखो चार में से पाँच नहीं जाएगा तो चौदह में से पाँच जाएगी तो नौ रहेंगे, और यहाँ पर छः, छः में से चार जाएगा तो दो, एक में से एक जाएगा तो जीरो। अब आगे भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, ऊपर से जीरो को जीरो को उतार लो। ओके, अब चौदह दूनी कितने होते हैं, अट्ठाईस होते हैं, है ना। अब अट्ठाईस होती है और पचास पचास कितने हो जाएंगे, हंड्रेड हो जाएंगे। तो अट्ठाईस सौ प्लस हंड्रेड कितने, उनतीस हो जाएंगे। तो इजी वे में, मतलब बिना कैलकुलेशन से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चौदह दूनी अट्ठा अट्ठाईस होती है। तो देखो यहाँ पर चौदह सौ पचास को डबल कर देंगे तो आंसर उनतीस सौ आ जाएगा। ओके, तो जीरो जीरो यहाँ पर आ गए, तो इसका आंसर कितना बना आपका one point two. One point two को हम वन पॉइंट ट्वेंटी भी लिख सकते हैं। ओके, क्लियर। चलो अब आगे देखते हैं, आगे की कैलकुलेशन करते हैं, क्वार्टर टू थ्री की करते हैं। चलो इसको मैं हटा लेती हूँ, ओके, because हमारे पास जगह नहीं है ना, इस वजह से। ओके, चलो ओके, क्वार्टर थ्री का बनाओ। चलो क्वार्टर थ्री कितना है, पंद्रह सौ सत्तर बटे कितना है, बारह सौ है। ओके, इसको देखो अभी आपको ना यहाँ पर जीरो जीरो काटना है तो अभी काट सकते हैं दोनों में। ओके, ऊपर वाले में भी कट रहा था, ओके, लेकिन कोई बात नहीं। अब देखो बारह सौ को दो, दो से मल्टीप्लाई करेगा तो क्या करेगा तो कितना आएगा, चौबीस सौ आ जाएगा, है ना। तो हमारे पास अभी एक ही ऑप्शन है कि वन से मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पर बारह सौ आ गए। ओके, जीरो कट गए, यहाँ पर सात आ गए, पाँचवें से दो जाएगा तो तीन रहेगा। क्लियर। अब आगे देखो, आगे भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, जीरो को नीचे उतार लो। बारह सौ है तो बारह तीन कितने होंगे, छत्तीस होंगे कि नहीं होंगे, है ना। तो यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई होगा, छत्तीस सौ आ गया, है ना। अब देखो हंड्रेड रहा, मैंने क्या बोला था, पॉइंट के बाद दो अंकों तक जाने को क्यों बोला था। देखो यहाँ पर भी वन पॉइंट थ्री था, अगर आप पॉइंट के बाद एक ही अंक तक जाओगे तो यहाँ पर दिक्कतें आएगी, अगेन दोबारा से आपको करनी पड़ेगी, है ना। इसी वजह से हमने दो तक की हुई है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ऊपर से जीरो को उतार लेते हैं, यहाँ पर जीरो को उतारा। अब देखो यहाँ पर तो हज़ार है, हमने ऊपर से जीरो को उतारा फिर भी हज़ार है, और यहाँ पर तो बारह सौ है, मतलब कि यहाँ पर ज़्यादा आ रहा है, है ना। तो अब क्या करना है, अब भाग नहीं चलेगा आपका, तो इसी वजह से यहाँ पर जीरो लगा देंगे। ओके, और उसके बाद यहाँ पर जीरो लगाकर जीरो को नीचे उतारेंगे, ये उसका रूल्स होता है भाग करने का। ओके, तो अब आपके पास वैल्यू आ गई one point one point thirty. Okay, ये वैल्यू आ गई। ओके, आगे कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, आपको करनी है तो आप आगे कर सकते हो। ओके, अदरवाइज चलेगा। अब देखो ये क्वार्टर थ्री की आपको वैल्यू मिल गई वन पॉइंट थर्टी। अभी आगे चलते हैं, क्वार्टर फोर की कर लेते हैं। ओके, अब लास्ट क्वार्टर बचा है। ओके, और वीडियो को लाइक जरूर किया करो यार, कंजूसी क्यों कर रहे हो सब लोग? हाँ मैं कंजूसी नहीं कर रही भाई आपको सिखाने में, पता नहीं आप लोग क्यों कंजूसी कर रहे हैं। चलो पंद्रह सौ पचासी तेरह सौ चालीस, चलो यहाँ पर भी वन से मल्टीप्लाई होगा, तेरह सौ चालीस कर देते हैं। यहाँ पर पाँच आए, आठ में से चार गए चार, पाँच में से तीन गए तो दो। ओके, अब आगे भाग नहीं चल रहा है, पॉइंट लगा लो, ऊपर से जीरो को उतार लो, यहाँ पर उतार लो। अब देखो तेरह सौ है, ओके हम तेरह सौ मान के चलते हैं, तेरह सौ चालीस है लेकिन तेरह सौ मान के चलो तो तेरह दूनी छब्बीस होते हैं और यहाँ पर चौबीस सौ है, है ना। तो मतलब कि हमारा वन से ही यहाँ पर क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, तेरह सौ चालीस ही यहाँ पर आएगी, यहाँ पर वन आया, जीरो आया और यहाँ पर वन आ गया और यहाँ पर वन आ गए। ओके, एक हज़ार एक सौ दस आ गए। अब देखो आगे कुछ करने की ज़रूरत पड़ रही है बताओ, यहाँ पर कहीं पर भी वन पॉइंट वन वाला कोई भी आंसर आपका है किसी क्वार्टर में नहीं है, तो आगे कैलकुलेशन की झंझट को रहने दो। ओके, तो यहाँ पर वन पॉइंट वन को रखते आगे जो भी आ रहा है। ओके, मतलब कि हमें वो दिक्कत में, मतलब हमारे बीच में कोई नहीं आ रहा है ना। तो अब देखो क्या आंसर बनेगा आपका, यहाँ पर क्या पूछा है, न्यूनतम पूछा है, कौन सा न्यूनतम रहेगा। अगर मान लो यहाँ पर कोई भी अंक आ भी जाता है फिर भी ये सारे जो है वो इससे तो बड़े हो गए, क्वार्टर फोर से बड़े हैं ना, तो सबसे छोटा कौन हो गया, क्वार्टर फोर है। ओके, तो fourth is the correct answer. I hope सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। ओके, जिन बच्चों ने फोर्थ आंसर किया उनको बहुत बहुत बधाई हो। और इतनी भी कैलकुलेशन भी नहीं थी जो मतलब कि आपको समझ में ना आए। ओके, बहुत इजी क्वेश्चन थे। चलिए तो बने बने कहाँ रहना है भाई। ओके, रात को हमारी क्लास होगी रेशियो की। ओके, तो सारे बच्चे रेडी रहना सब लोग। ओके, और जाते जाते वीडियो को लाइक करते जाना है, अपने दोस्तों को शेयर भी कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। ओके, ताकि सारे के सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ओके, चले बाय बाय, टेक केयर यू सबको, जय श्री कृष्णा।